दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। एक और नया दिन, एक और नई गाड़ी के क्रैश टेस्ट रिजल्ट आ चुके हैं। सबसे पहले परफॉर्मेंस देखिए Maruti Suzuki Baleno की, जो कि इंडियन स्पेक वेरिएंट यहाँ पे टेस्ट किया जा रहा है लैटिन एनकैप द्वारा। आप देख सकते हैं चौंसठ किलोमीटर पर आवर पे ये टेस्ट किया गया है और गाड़ी ने कैसा परफॉर्म किया है, कैसा क्रैश रहा, सभी चीज़ें आपके सामने है। ग्लोबल एनकैप, latin NCAP दोनों के ही स्टिकर्स गाड़ी के ऊपर आप देख पा रहे होंगे और गाड़ी दो एयरबैग्स के साथ इंडियन स्पेक वेरिएंट बताया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं इसकी कैसी परफॉर्मेंस रही और कैसा ओवरऑल बॉडी स्ट्रक्चर, सभी चीज़ें कैसी रही, क्योंकि मारुति इंडिया में बहुत ज़्यादा चलती है और बलेनो एक तरह से प्रीमियम हैचबैक की किंग बोली जा सकती है, क्योंकि आई ट्वेंटी, पोलो और जितनी भी गाड़ियाँ प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में आती हैं उन सभी को सेल्स के मामले में बलेनो काफ़ी प्यार से पीछे छोड़ देती है। यहाँ आप देख सकते हैं इम्पैक्ट होते ही एयरबैग कैसे पॉपअप हो जाते हैं और पीछे रेयर सीट में चाइल्ड सीट माउंट्स लगाने के बाद भी कोई स्टेबिलिटी नहीं बचती है। आप देख सकते हैं सभी चीज़ें आपके सामने हैं। टॉप व्यू अगर लें तो गाड़ी काफ़ी अंदर तक इम्पैक्ट को ले जाती है। और मारुति की कार्स की बिल्ड क्वालिटी के बारे में आपको क्या ही बताना, अच्छे से आप लोग सभी चीज़ें जानते हैं और किसी से भी कोई भी बात छुपी नहीं है। यहाँ आप देख सकते हैं साइड मोबाइल बैरियर टेस्ट जो कि पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे किया गया है और यहाँ के क्रैश में भी आप हर एंगल से देख सकते हैं कि ओवरऑल कैसा परफॉर्म किया है इस बलेनो ने। दोस्तों वेरिएंट की अगर बात करूँ तो ये सेकंड बेस या मिडिल मॉडल दिखाई दे रहा है, क्योंकि टॉप मॉडल वाले फीचर्स तो इसमें नहीं दिख रहे हैं। बाकी यहाँ आप देख सकते हैं अंदर का केबिन कैसा परफॉर्मेंस आ रही है साइड इम्पैक्ट के दौरान। बाकी एक बार और देख लेते हैं सभी तरह के इम्पैक्ट्स को और फिर देखते हैं क्या रिजल्ट लेके आती है ये गाड़ी। बाकी दोस्तों मारुति से आप लोगों को क्या उम्मीदें हैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए, because Maruti की सेल्स इंडिया में काफ़ी हद तक ज़्यादा हैं बाकी ब्रांड से अगर कंपेयर करें। और मारुति की गाड़ियाँ कोई ऐसा भी नहीं है कि बहुत सस्ती हों। यहाँ आप देख सकते हैं पल्स स्लेड टेस्ट जो कि सोलह किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे किया जा रहा है और सभी तरह के टेस्ट में ये गाड़ी फेल होती दिखाई दे रही है। चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे पेडेस्ट्रियन टेस्ट किया जा रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं ग्लास ऑब्वियसली ब्रेक होगा, क्योंकि ग्लास की एक क्वालिटी होती है उसका ब्रेक होना, और pedestrian upper leg form test. तो सभी चीज़ों के बाद इस गाड़ी की रेटिंग निकल के आती है ज़ीरो स्टार की, जो कि एक शर्मनाक बात है इंडियंस को इस गाड़ी को ख़रीदने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्द नई वीडियो के साथ।